हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge guru के इस यूट्यूब चैनल पर। अभी अभी हरियाणा सरकार के द्वारा हरियाणा में बड़ी घोषणा की गई है। हरियाणा में नई योजना की शुरुआत की गई है, दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, ऐलान किए गए हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे विस्तार से। तो जी हाँ, अगर आप हरियाणा से हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप रोज़ाना हरियाणा की लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो भी आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। तो जी हाँ, शुरू करते हैं वीडियो को। तो जी हाँ, देख सकते हैं हरियाणा में बागवानी विभाग की स्कीमों के लिए 30 जून तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। विभाग की वेबसाइट पर जाकर यहाँ पर फसलों का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसमें से बता दें कि लाभार्थियों तक यहाँ पर जो योजनाएं हैं पहुँचाने का भरसक प्रयास कर रही हरियाणा सरकार। वहीं कोसली एसडीएम होशियार सिंह ने बताया कि किसान परंपरागत खेती की बजाय फसल विविधीकरण को बढ़ावा दें ताकि उनकी आय में बढ़ोतरी हो सके। किसान बागवानी विभाग की स्कीमों को अपनाकर अपनी आय को दोगुना कर सकते हैं। और कहा है कि प्रदेश सरकार बागवानी की फसलों में 25 से 100 फीसदी तक यहाँ पर अनुदान यानी कि सब्सिडी दे रही है। वहीं वेबसाइट पर जाकर आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं बागवानी विकास जो अधिकारी हैं रविंद्र कुमार ने बताया कि बागवानी विभाग के द्वारा bamboo staking, iron staking, mulching, low tunnel, tissue culture में डेड पाम, मशरूम ट्रे इत्यादि मदों पर भी अनुदान का प्रावधान भी है। और इस बागवानी स्कीमों को अपनाते हुए किसानों में आय की यहाँ पर वृद्धि हो जाएगी। और इसके साथ ही यहाँ पर प्रयास करना चाहिए। कोसली उपमंडल के किसान योजनाओं का लाभ उठाने के लिए यहाँ पर वेबसाइट पर जाकर सीधे आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो 30 जून तक आप आवेदन यानी कि पंजीकरण करा सकते हैं। तो इन फसलों पर सीधे आपको अनुदान मिलने वाला है। तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, नर्सरी की स्थापना, अमरूद, बेर, नींबू के बाग लगाने पर विभाग द्वारा किसानों को 50 फीसदी तक अनुदान दिया जाता है। तो आप 30 जून तक इस पोर्टल पर जाकर के आप आवेदन कर सकते हैं। तो जी हाँ, इस वीडियो में इतनी थी जानकारी। धन्यवाद।